हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। तो उत्तराखंड की तैयारी करने वाले मेरे प्यारे साथियों, Uttarakhand Police से रिलेटेड जो उत्तराखंड कांस्टेबल का एग्जाम है उसकी तारीख से लेकर जो उसकी तारीख की जो बातें हैं जो न्यूज़पेपर में चल रही हैं या जो प्रेस विज्ञप्ति में रिलीज जो डेटा हमारे पास आ रहा है और जो आपने भी देख लिया होगा, उस आधार पर मैं आपको कुछ चीजें बताने वाला हूं। Uttarakhand Police के लिए जो कांस्टेबल की तैयारी करने वाले मेरे भाई, मेरे साथी, दोस्त मेरी तैयारी कर रहे हैं, देखो ध्यान देना मेरे भाई, आप लोगों को हम लगातार पढ़ा रहे हैं और मैं दिल से चाहता हूं कि उत्तराखंड कांस्टेबल का एग्जाम सबसे जल्दी हो, उसका रिजल्ट जल्दी आए, उसकी नियुक्तियां जल्दी हो, क्योंकि कई मेरे छोटे भाई तैयारी कर रहे हैं, बहनें तैयारी कर रही हैं, एग्जाम उन्होंने उससे पहले बहुत मेहनत कर करके फिजिकल क्लियर किया, अच्छा स्कोर किया, लेकिन अगर एग्जाम ना हो तो बच्चा हो जाता है डीमोटिवेटेड। तो आपको ऐसा नहीं होना है, क्योंकि तारीखें आ गई हैं, अब तो आपको डबल मेहनत करनी है और इस डबल मेहनत करने के साथ आपके साथ है Pathshala Rishikesh. क्योंकि आप ऑलरेडी ही इतना खर्चा कर चुके हो तो आपको Pathshala Rishikesh यूट्यूब पर फ्री क्लासेस, नोट्स अपने टेलीग्राम चैनल पर और साथ-साथ बहुत कुछ देने वाला है। तो इस यूट्यूब वीडियो को पूरा देखना, आपको फ्री Practice Set कैसे मिलेगा इसकी जानकारी मैं इसमें देने वाला हूं। Uttarakhand Police की तैयारी करने वाले और भी जो ग्रुप सी की तैयारी करने वाले हैं वो भी इसका फायदा ले सकते हैं, है ना। चलिए इस वीडियो में मैं लेकर आपके लिए क्या आया हूं, देखो पहले मैं एक बात बता दूं कि हर बात बात पे वीडियो बनाना मेरा काम नहीं है। कुछ ऑथेंटिक अगर हमें जानकारी मिलती है, हमें लगता है कि हाँ ऐसा होना चाहिए कि बच्चों की भावनाओं के साथ ना खेला जाए। जैसे कई लोग कट ऑफ पे वीडियो, भाई मेरा काम कट ऑफ पे वीडियो बनाना नहीं है, मुझे लगता है कि जब तक पेपर ना हो जाए तब तक कट ऑफ की बात नहीं होनी चाहिए। तो तुम भी अपने दिमाग से एक निकाल दो, तुम Practice Set करो, उसकी कट ऑफ देखो कि उस पेपर में क्या इजी क्वेश्चन था। हर Practice Set को करने का एक तरीका होता है, सिर्फ Practice Set करना ही काफी नहीं कि Practice Set कर लिया और छोड़ दिया, उसके लिए क्या जरूरी हो जाता है एनालाइज करना। तो एनालाइज भी हम कैसे करते हैं ये भी हम आपको बताएंगे दोस्तों। आज अब मेरी बात ध्यान से सुनना, Pathshala Rishikesh हम दे रहे हैं फ्री Practice Set, आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है फ्री Practice Set. बिल्कुल इस Practice Set का, ये Practice Set है कैसा, क्या है इस Practice Set में, देखो इस Practice Set में है 100 MCQ, 100 MCQ, multiple choice question जो उत्तराखंड कांस्टेबल लेवल के होंगे। अब जो Practice Set आएंगे ना उस पे कांस्टेबल एग्जाम का ही ध्यान रखा जाएगा। उसमें 40 क्वेश्चन उत्तराखंड के, 20 क्वेश्चन हिंदी के और 40 जीएस जी के रीजनिंग और कंप्यूटर भी ऐड कर लो। मतलब जो चीजें जैसी आती हैं एग्जाम में अब तक जैसा आया है उसमें जो भी संभावित चीजें होंगी उस पे हम बात करेंगे, वैसा ही पेपर मिलेगा 100 का 100। कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा, आगे बता रहा हूं, ध्यान से समझना। परीक्षा कब होगी, इस सवाल का जवाब मिल रहा है न्यूज़पेपर के माध्यम से और एक प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से, वो मैं आपको दिखाऊंगा। पेपर का लेवल, ये मैंने बात लिखी है ना, पेपर का लेवल कैसा रहेगा, क्यों लिखी है पेपर का लेवल, क्योंकि देखो पहले कराता था यूके ट्रिपल एससी अब करवा रहा है यूकेपीएससी, तो क्या यूकेपीएससी में कुछ चेंजेस आएंगे? देखो संभावना है, आ सकता है, हर आयोग का अपना सोचने का तरीका होता है, लेकिन यहां पर डरने वाली बात नहीं है। मैं कहूंगा कि तो अच्छी बात है कि यूकेपीएससी करवा रहा है। UKPSC lower PCS upper PCS समीक्षा अधिकारी, देखो ये बात मैं इसलिए भी कह रहा हूं आपको दोस्तों क्योंकि अभी 28 अगस्त को लोअर पीसीएस का मेंस में लिख करके आया हूं, मुझ पर भरोसा करो दोस्तों। उसके बाद यूपी उत्तराखंड पीसीएस का अपर अपर जो है वो अक्टूबर में है, तो वो भी हम लिखने जा रहे हैं। तो देखो ऐसा है कि चीजें ना पता रहती हैं, जब आपने पेपर क्लियर किया होता है, जब आपने पेपर दिया होता है, आपने एक नहीं दस पेपर, तो आप मेरे अनुभव से ये चीजें सीख सकते हो और कुछ नई बातों को हम काम पे लाएंगे। ध्यान से समझना। यूकेपीएससी नई भर्तियों के मामले में धामी जी जैसा सीएम हमको मिला है और एक स्थिर सीएम है, युवा सीएम है, तो कहीं ना कहीं उनके द्वारा जो भर्तियां लाने की अनाउंसमेंट है वो उनको जवाबदेह बनाती है कि भैया अगर मैंने यूथ को कहा है कि भर्तियां आएंगी तो कहीं ना कहीं हमारा यूथ देहरादून में हंगामा कर रहा है, हरिद्वार हल्द्वानी में हंगामा कर रहा है, वो चाहता है, वो लड़ रहा है अपने संघर्ष के लिए, वो हंगामा अपने अपने अधिकारों के लिए है, अपने संघर्ष को अपने संघर्ष को परिणाम में बदलने के लिए, ठीक है। तो नई भर्ती का क्या कह रहा है, क्या कहना है न्यूज़पेपर का, और Practice Set की बात तो मैं करूंगा ही। फिर ध्यान से देखना, मैंने कुछ बुक्स लिखी हैं, मैंने कुछ बुक्स लिखी हैं, उसमें पहला नाम मैंने लिखा है विंसर का, फिर परीक्षावाणी का, फिर लूसेंट का, और previous year question, previous year question. ये अंतिम, मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो 60 से 70 दिन बचे हैं प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, आपको लोग अलग अलग भांति भांति की बातें बताएंगे। हमेशा याद रखो, एक बुक, कोई भी एक बुक उसको पांच बार करो, उसको पांच बार, मतलब एक बुक को इतनी अच्छी तरीके से कर लो कि आपको दूसरा तीसरा ना देखना पड़े। यूकेपीएससी ना एक चीज के लिए जाना जाता है, वो जाना जाता है अपने स्टैंडर्ड क्वेश्चंस के लिए, अपने ऑथेंटिक क्वेश्चंस के लिए। गलतियां उससे भी होती हैं, लेकिन ऑथेंटिक का मतलब जिनका सोर्स अवेलेबल हो। यूके ट्रिपल एससी कहीं से भी कुछ भी पूछ लिया, कुछ भी चल रहा है, कोई भी बुक उठा ली, सी ग्रेड बुक उठा ली, उसी से पढ़ रहे हैं, उसी से पूछ रहे हैं, ऐसा ना करें, स्टैंडर्ड बुक को फॉलो करें। अब तक परीक्षावाणी से वो पेपर बनाता आया है, बिल्कुल बात सही है। उसके अलावा विंसर पब्लिकेशन की भी बात करनी जरूरी है, क्योंकि इसमें भी, क्योंकि देखो यूकेपीएससी का जो क्वेश्चन होता है ना, वो करंट से कनेक्ट करता हुआ क्वेश्चन होता है कई बार, वो चाहे जीएस के मामले में हो, चाहे जीके के मामले में हो, चाहे उत्तराखंड के पर्सपेक्टिव से करंट अफेयर्स में क्या चल रहा है, स्टेट्स में क्या हो रहा है, डिस्ट्रिक्ट में क्या हो रहा है, है ना, ग्राम सभाओं में क्या हो रहा है, मतलब वो करंट को ले रहा होता है। तो विंसर को हम मान सकते हैं कि एक सपोर्टिव बुक को भी देख लेना चाहिए। अगर आप ये खरीदेंगे नहीं, घबराइए मत, Pathshala Rishikesh आपके लिए विंसर पब्लिकेशन का स्पेशल एडिशन लेकर के आएगा, यूट्यूब पे कवर करेगा उसको और दिक्कत नहीं आएगी। लूसेंट और previous year questions, previous year questions किसके, देखो जीके जीएस इतना ज्यादा होता है कि उनको हम बहुत कम टाइम में तो समेट नहीं सकते, उसके लिए सबसे आसान तरीका है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए जाएं। अब आते हैं अगली खबरों पे। देखो खबरें कुछ इस प्रकार से थी, तो जैसा मैंने कहा कि धामी जी के लिए बहुत ज्यादा यहां पर हमें देखना पड़ेगा कि उन्होंने सहज तरीके से सुधारों को लाते हुए, कुछ मामलों में आप सुन रहे होंगे कि विधानसभा का भी मामला रहा है, उसमें भी कुछ उन्होंने जो है कड़े आदेश निर्देश दिए कि भैया क्या किया जाना चाहिए कि विधानसभा जो अध्यक्षा हैं वो उस पर कार्रवाई करें। उत्तराखंड में 19,000 पदों पर होगी भर्ती। तो देखो लड़ाई युद्ध का समय है, घर में बैठने का नहीं, ये नहीं कि पेपर लेट हो रहा है तो हम नहीं पढ़ेंगे, पढ़ने का समय आ गया है, एकदम तुरंत गति से आपको पढ़ना है। समूह भर्ती आयोग प्रस्ताव, ये पुरानी खबरें हैं बिल्कुल, मैं आपको वो नई खबर भी दिखाता हूं। ये कहा जाता दिसंबर में, तो दिसंबर में मान लीजिए अब वो वाला आप देखो कि जो अभी प्रेस विज्ञप्ति चल रहा है, बेसिकली ये ये हमारे लिए नोटिफिकेशन नहीं आया है, ये एक प्रेस नोट है जो लोक सेवा आयोग ने प्रेस को दिया 20 तारीख को और 21 तारीख को एक खबर आ गई। उनके अनुसार ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं और परीक्षा तिथि को 18 दिसंबर माना गया, किसकी? आरक्षी पीएससी की, अग्निशामक पुलिस के लिए। समझ पा रहे हैं आप? 7 अक्टूबर को इसकी विज्ञप्ति आएगी, परीक्षा तिथि से संबंधित सूचना आएगी और 18 दिसंबर को परीक्षा तिथि है। तो वो दिन आ गया जिसका तुम्हें था इंतजार, 18 दिसंबर को होगा अब एग्जाम। याद रखोगे क्या? बस अब आगे समझो, राजस्व उपनिरीक्षक, लेखपाल, पटवारी जिसके लिए कहा जाता है, ध्यान से समझना, 14 अक्टूबर को इसके लिए विज्ञापन प्रकाशन तिथि आएगी और 8 जनवरी 2023। अब देखो कई लोग आपको कह रहे होंगे कि पुनः उनका विज्ञप्ति में पुनः उनको भरा जाएगा, फॉर्म भरे जाएंगे या बाकी सारी चीजें होंगी। मैं आपको एक बात बताता हूं कि देखो विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है, लेकिन उसके साथ साथ काफी सारी चीजें अभी क्लियर नहीं हैं कि फॉर्म भरेगा कि नहीं भरेगा। ये सब मत सोचो ना, एग्जाम की तो तारीख मालूम है, एग्जाम पर काम करते हैं, एग्जाम के लिए चलते हैं। और ये बात समझ में। और बाकी वन आरक्षी का पेपर इक्कीस और तेईस जनवरी, तो थोड़ा ही टाइम रह गया है इन सब एग्जाम्स के लिए। आपको मिलेगा 100 एमसीक्यू का क्या Practice Set. तो ये था वो तारीख का जो एक्चुअल हमें लग रहा है कि वास्तविक है प्रेस नोट के तौर पर, और ये न्यूज़पेपरों में भी आज आ गया है। उत्तराखंड में भर्तियों की राह खुली, लगभग 3632 पदों के लिए कैलेंडर जारी। और ये रहा वो न्यूज़पेपर, क्योंकि उसके बाद न्यूज़पेपर में ये वाली विज्ञप्ति के बाद, मतलब वो प्रेस नोट के बाद ये आया है। पटवारी लेखपाल के लिए 1.3 लाख आवेदन, 1.43 लाख आवेदन आए थे। तो देखो इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है ना। तो इन सब चीजों पर आवेदन को मौका देगा, तो ऑनलाइन आवेदन का दोबारा मौका देगा। तो आयोग जो है दोबारा मौका देना जा रहा है कि पटवारी लेखपाल पर वहीं केवल विज्ञापन जारी होगा। देखो ध्यान से पढ़ना कि पटवारी लेखपाल में तो ऑनलाइन आवेदन का मौका मिलेगा, सभी उम्मीदवार को राज्य लोक सेवा आयोग दोबारा ऑनलाइन आवेदन का मौका देगा। एक बात हो गई। दूसरी बात, केवल विज्ञापन जारी होगा, पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए दोबारा ऑनलाइन आवेदन नहीं होंगे। ये न्यूज़पेपर अभी कहा है। अब इसके बारे में हमें जानकारियां कब मिलेंगी? जो पिछली डेट दी गई है, जो डेट दी गई है। ऑफिशियल में कब आएगा? ऑफिशियल में फालतू मत तलाश करना, इसकी तारीख आएगी 7 अक्टूबर को। 7 अक्टूबर को यह पता चलेगा कि पुलिस का जो पेपर है उसके लिए ऑनलाइन आवेदन दोबारा नहीं मांगे जा रहे हैं, ये बात आ रही है समझ में। और 14 अक्टूबर को लेखपाल के लिए विज्ञापन आएगा कि क्या-क्या हमें आगे करना है। ये बात कहां लिखी गई है? ये न्यूज़पेपर में लिखी गई। तो न्यूज़पेपर में ये बात है कि अब पहले दोबारा आवेदन पुलिस के तो नहीं होंगे, Uttarakhand Police कांस्टेबल में तो ये नहीं होंगे, ये यहां पर लिखा गया है। आ रही है बात इतनी समझ में? आगे चलते हैं, मेरी बात ध्यान से समझना।
देखो ये है हमारा ऑफलाइन बैच। ऐसे चार ऑफलाइन बैचेस Pathshala Rishikesh में चल रहे हैं, तो आप भी अपनी ऑफलाइन रिवीजन के लिए, Practice Set के लिए Pathshala Rishikesh में आ सकते हैं। इस तरह से Practice Set करवाया जाता है Pathshala Rishikesh में, ये ऑफलाइन है, लेकिन ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए भी free Practice Set, free Practice Set देने जा रहे हैं हम। आपको ध्यान रखना है, फ्री Practice Set मिलेगा सौ क्वेश्चन का, हर शनिवार को ही आएगा। और धीरे धीरे हम कोशिश करेंगे कि आपको क्या मिल जाए, आपको, आपको हर हफ्ते में दो Practice Set मिल जाए कम से कम, ठीक है। यह है विंसर की उत्तराखंड की ईयर बुक, मेरे भाई इसको जरूर पढ़ो, कोशिश करो कि अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हो तो आपको Pathshala Rishikesh इस ईयर बुक को अक्टूबर के मध्य के बाद, यानी कि पच्चीस तारीख के बाद इस पर काम करेंगे, इससे कुछ डेटा को हम कनेक्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको अच्छा कर सकें, ठीक है। आते हैं अगली बात पर। इस वीडियो के लास्ट में आ रहा हूं और आपको यह बता रहा हूं कि देखो, धन्यवाद आपने सुना और देखा। अब आपको क्या करना है मेरे भाई, फ्री Practice Set लेने के लिए कहां जुड़ना है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना है। टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है, Pathshala Rishikesh. यहां पर आज से पहले भी तीस Practice Set, कितने, थर्टी Practice Set जो हैं वो फ्री अवेलेबल हैं। पहली बात ये, आज के बाद से फिर से Practice Set आपको फ्री मिलने लगेंगे वहां पर हर शनिवार। आंसर की कहां पर मिलेगी, आंसर की यूट्यूब चैनल पर मिलेगी। आंसर की कहां मिलेगी, यूट्यूब चैनल Pathshala Rishikesh, सब्सक्राइब कर लो, यहीं पर मिलेगी। और आज से पहले तीस पेपर बनाए हैं, तो देखो अगर तीस को हंड्रेड क्वेश्चन से मल्टीप्लाई करोगे तो मेरे भाई तीन हजार ऐसे क्वेश्चन बनाए हैं जो आपका पूरा दो हजार बाईस करंट अफेयर, स्टैटिक, योजना, स्कीम, इन सबको रिवाइज करवा देगा। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो पे बने रहना है, पुराने Practice Set को डाउनलोड करना है और नया Practice Set आपको मिलेगा Pathshala Rishikesh में शनिवार को। यह भी है बात आ रही है आपको समझ में। और उसके बाद बहुत जल्द ऑनलाइन क्लासेस भी आपके लिए लाइव चला करेंगी, लाइव चला करेंगी। ये है हमारी तैयारी। तो हम उत्तराखंड कांस्टेबल वाले बच्चों को जितना भी फ्री दे सकते हैं, जितना भी फ्री कंटेंट मुहैया करवा सकते हैं, वो इस चैनल पर करवाएंगे। अपनी तैयारी करते रहें, इस बात का ध्यान रखें और अपना पेपर एनालाइज करना ना भूलें, एनालाइज करना ना भूलें Practice Set के बाद आंसर की देखने के लिए। उम्मीद है आपको बात समझ आई होगी। तो Uttarakhand Police की डेट आ गई है, आपको सबसे पहले छोटी बधाई, लेकिन बड़ी दिवाली और बड़ी बधाई कब मनाओगे, अट्ठारह दिसंबर के बाद। तो तैयारी करो हमारे साथ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।